हेलो बच्चों, चलिए करते हैं एक quick revision weather, climate and adaptation to climate chapter का। सबसे पहले देखते हैं मौसम को। किसी स्थान के तापमान, आर्द्रता, बारिश, वायु वेग आदि के संदर्भ में वहां के वातावरण की स्थिति को मौसम कहते हैं। CLIMATE यानी जलवायु क्या होती है? किसी स्थान का लंबी अवधि के मौसम का औसत कहलाता है CLIMATE. लंबी अवधि मतलब 20 से 25 साल। ऋतुएं क्यों बदलती हैं? अर्थ का सन के चारों तरफ चक्कर लगाने के कारण जब अर्थ सन के पास आ जाती है तो गर्मियों का मौसम आता है और जब दूर चली जाती है तो सर्दियां आती हैं। ADAPTATION यानी अनुकूलन क्या होता है? किसी जंतु की कोई विशेषताएं या आदत जो उसे वहां के CLIMATE यानी जलवायु में रहने के लिए मदद करती हैं या अनुकूल बनाती हैं, उसे हम बोलते हैं ADAPTATION. पोलर बियर की कुछ विशेषताएं जो उन्हें ठंड में रहने के लिए अनुकूल बनाती हैं। पहला, उनकी दो मोटी बालों की लेयर होती है। दूसरा, उनकी स्किन के नीचे एक मोटी लेयर फैट यानी वसा की होती है। तीसरा, उसके पंजे चौड़े और लंबे होते हैं। चौथा, वो काफी समय तक पानी के नीचे रह सकते हैं। पांचवा, उनकी सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है। पेंगुइन की कुछ विशेषताएं जो उन्हें ठंड में रहने के लिए अनुकूल बनाती हैं। पहला, उनकी स्किन के नीचे एक मोटी लेयर फैट यानी वसा की होती है। दूसरा, उनके पैरों में जाल होता है। तीसरा, वो झुंड में रहते हैं। चलिए बच्चों, अब REVISION कर लेते हैं फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में। किसी स्थान के वातावरण, वहां के टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता और रेनफॉल यानी वर्षा के संदर्भ में कहलाता है डैश। किसी स्थान का लंबी अवधि के मौसम का औसत कहलाता है डैश। जब अर्थ सन के पास आ जाती है तो डैश का मौसम आता है और जब दूर चली जाती है तो डैश आती है। किसी जंतु की कोई विशेषताएं या आदत जो उसे वहां की CLIMATE यानी जलवायु में रहने के लिए मदद करती है, उसे हम बोलते हैं डैश। पोलर बियर की स्किन के नीचे एक मोटी लेयर डैश की होती है। डैश की सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है। पेंगुइन के पैरों में डैश होता है। पेंगुइन ज्यादातर डैश में रहते हैं। ऊंट की लंबी टांगें डैश का एग्जाम्पल यानी उदाहरण है। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट REVISION वीडियो में। जो बच्चे फुल वीडियो देखना चाहते हैं उनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you.